Gopalganj में संदिग्ध स्थिति में पाँच लोगों की मौत हो गई है। लोग इसको अलग अलग रूप दे रहे हैं। हम चलते हैं और हम अपनी टीम के साथ पूरे मामले का पड़ताल करेंगे। तो चलिए, पहला मामला हम आपको बता रहे हैं कि हम सिरसा पहुँच गए हैं, जो बैकुंठपुर थाना क्षेत्र में पड़ता है और वहाँ पहुँचने के बाद पूरा कहानी हम आपको बताएँगे। हम सिरसा से उस युवक के घर जा रहे हैं जिनकी मौत हुई है, यानी सिकंदर शाह के घर जा रहे हैं जिनकी उम्र लगभग पचास साल थी और वो पहले से बीमार थे, यानी बीमारी की वजह से उनकी मौत बताई जा रही है। हम उनके घर पे ले चलते हैं सीधे और उनके घर के लोगों से बात करेंगे कि वो क्या कुछ इसको लेकर बता रहे हैं। यही रास्ता है, उनके घर जाता है जो सिकंदर शाह है, बैकुंठपुर के सिरसा गांव के रहने वाले हैं। ये उनका घर है, उनकी बहू है। इनकी बहू सब कुछ साफ सुथरा बता रही हैं कि कैसे क्या हुआ था। अब जो सामने में तस्वीरें दिख रही हैं वो उनकी पत्नी है, वो बोल नहीं सकती हैं, वो गूंगी हैं, कुछ बता नहीं सकती। उनकी माँ ओल्ड एज हो गई हैं, वो भी कुछ बता नहीं पा रही हैं, लेकिन उनकी बहू बोल सकती हैं। क्या कुछ वो बता रही हैं वो सुनिए।
शोभा देवी सिरसा मानपुर।
कहाँ घर है? क्या हुआ था?
पहले से बीमार थे और छोटा मोटा बीमार थे, इलाज चलता था तो ठीक हो गया था। और छठ पूजा के भी, भी बीमार था, पानी चढ़ा था तो बूढ़ी माँ मेरे थी, वो लाई थी, सो लाई थी तो सो गया था। पता नहीं मौत किस तरह हुआ, मेरे को मालूम नहीं है।
शराब भी पीते थे?
नहीं, पहले से शराब नहीं पीते थे, कभी शराब नहीं पीते थे।
तबीयत खराब था?
हाँ, तबीयत खराब था।
तो कैसे पता चला मौत हो गई?
वो बूढ़ी माँ पानी चढ़वा कर लाई, छठ पूजा को सो लाई थी तो सोने हो गया।
क्या नाम था उनका?
सिकंदर शाह।
कहाँ घर था?
सिरसा मानपुर।
आप कौन है उनकी?
हम उसको बहू हूँ।
क्या नाम है आपका?
शोभा देवी।
सिरसा का आपने देख लिया। सिरसा में एक और मौत हुई है जो कि दमा के मरीज थे, जिनका नाम सिकंदर शाह, उनकी भी मौत हुई। अब हम सिरसा से बढ़ते हैं आगे बहरामपुर, यानी ये भी बैकुंठपुर में ही है। यहाँ पर भी दो लोगों की मौत हुई है और एक बीमार युवक बताया जा रहा है। हम बहरामपुर पहुँच गए हैं और आपको उस घर ले चलते हैं जिस घर में दो लोगों की यानी चाचा भतीजे की मौत हुई है। आप बगल के ही एक लड़के बीमार है जिसकी इलाज छपरा में चल रही है। अब देखिए कि ये घर है और इसी घर के रहने वाले वो दोनों चाचा भतीजा हैं और वो लोग भी बताए जा रहे हैं कि बीमार थे, जिसमें सुरेश राम जिनकी उम्र पचपन साल है और टिंकू राम जो कि 20 से 22 साल के बताए जा रहे हैं। दोनों लोग बहरामपुर के रहने वाले हैं और दोनों लोगों की एक से दो दिन में यानी 19 और 20 तारीख में मौत हुई है। क्या कुछ जो है उनका भतीजा बता रहे हैं वो भी सुनिए।
लोगों का तबीयत जो है जब सत्रह तारीख का हुआ तो शाम का तबीयत वबीयत कुछ ख़राब था, ठीक। तो हम लोगों को ऐसे पता चला कि जल्दी इनको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है। उसके बाद दिघवा दिघौली हम लोग ले गए अस्पताल में। वहाँ जाँच किया गया तो उसके बाद वो बोल दिया कि डायरेक्ट जाओ गोरखपुर। गोरखपुर में गए, उनका इलाज चल रहा, चला। उसके बाद अथी सुनील राम का इलाज चला, उसके बाद वो घर आए। उसके बाद टिंकू राम का ले गया गया फिर दिघवा दिघौली। इनको इलाज चला, उसके बाद वहाँ का डॉक्टर बोला कि लेके जाइए पटना। पटना वहाँ इलाज चला, आज आज तक इलाज चला, आज उनका डेथ हो गया। हाँ पटने में हो गया। हाँ हाँ सुरेश राम को यहाँ थी, इनको भी दिक्कत था तो इनको भी ले गया गया दिघवा दिघौली नज़दीकी के अस्पताल में तो इनका भी इलाज चला और वहाँ से वो डॉक्टर बोले कि लेके जाइए गोरखपुर। गोरखपुर में लेके गए, वहाँ इलाज उलाज चला, उसके बाद वहीं डेथ हो गया।
अब जो इलाजरत युवक है सुनील राम, उसके माँ से आपको मिलाते हैं और वो भी बताते हैं कि वो कैसे बीमार हुए थे और क्या कुछ हुआ और अभी उनका फ़िलहाल कहाँ पर इलाज चल रहा है। वहीं आपको बता दें कि जो सुनील राम है वो भी बहरामपुर गांव के रहने वाले हैं। जो सुरेश राम की मौत हुई उनके आसपास इनका भी घर है। क्या कुछ उनकी माँ बता रही हैं वो भी सुनिए।
लइका के हमरा बीएफए का दिन से तबीयत खराब ह। आ उ लइका हमार गइले पहले ट्यूशन पर आ ट्यूशन से रेफर भइले Gopalganj Gopalganj से फेन गइले गोरखपुर आ गोरखपुर से फेन अइले घरे आ घर से छपरा सदर हॉस्पिटल में गइल बा।
क्या हुआ था उनको?
उनकर सीरियस तबीयत खराब हुआ।
वहीं बैकुंठपुर थाना क्षेत्र के ही बामो गांव के रोहित कुमार की मौत हुई है, जो 25 वर्षीय बताए जा रहे हैं, जिनकी मौत 18 तारीख को हुई थी। वहीं झगरू राय की भी मौत बैकुंठपुर के रहने वाले हैं, उनकी भी मौत 18 तारीख को हुई थी, वो पैंसठ वर्षीय बताए जा रहे हैं। दोनों लोग पहले से बीमार थे, ये प्रशासन ने इस बात की पुष्टि की है। अब आपको बता दें कि सभी जो लोग मृतक हैं उनका पोस्टमार्टम कराया गया है। रिपोर्ट आने तक सभी को इंतज़ार करना होगा। रिपोर्ट के बाद ही कुछ भी स्पष्ट हो पाएगा। फिलहाल स्थानीय लोगों ने जो बताया वो हम आपको सुना रहे हैं। किसी तरह की अफवाह में आपको नहीं पड़ना है। अगर कोई अफवाह फैलाता है तो तुरंत प्रशासन को इस बात की सूचना ज़रूर दें। खबर पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारा चैनल यूट्यूब पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पर देख रहे हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।